बच्चों, कक्षा 12 भूगोल विषय के अंतर्गत हम अध्ययन कर रहे हैं अध्याय नंबर 10 जिसका नाम है परिवहन तथा संचार। बच्चों, इस चैप्टर को हमने पूरा पढ़ा, इसके विस्तृत अध्ययन किया, इसके पश्चात आज हम इसके प्रश्नोत्तर करेंगे। तो बच्चों तैयार हो जाइए अध्याय 10 के प्रश्नोत्तर करने के लिए। तो बच्चों, बहुचयनात्मक प्रश्नों में से पहला प्रश्न है, भारतीय रेल प्रणाली को कितने मंडलों में विभाजित किया गया है? हम जानते हैं बच्चों कि भारतीय रेल प्रणाली को वैसे 16 और इसके अलावा 17वां मंडल था कोलकाता मेट्रो, ठीक है। तो यहाँ पर चूंकि ऑप्शन में 16 है, ये पुरानी पुस्तक है हमारी, इस वजह से इसमें आंसर आएगा 16। यदि बच्चों यहाँ पर 17 ऑप्शन में होता तो 17 इज द राइट आंसर, ठीक है बच्चों। लेकिन यहाँ पर ऑप्शन में हमारे यहाँ 16 है, इसलिए भारतीय रेल प्रणाली को 16 मंडलों में विभाजित करने का जो एक क्वेश्चन है वो इसका आंसर आएगा 16, ठीक है बच्चों। इसके पश्चात देखें दूसरा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय महामार्ग है? कौन सा नेशनल हाईवे जो एनएच है बच्चों, वो सबसे लंबा एनएच भारत में कौन सा है? तो बच्चों चार ऑप्शन है, N H one, N H six, N H seven और एन एच एट। बच्चों प्रश्न के अनुसार इसका आंसर आएगा N H seven. N H seven बच्चों यहाँ पर आंसर आएगा। लेकिन हाल ही में ये सभी राष्ट्रीय जो महामार्ग है, ये जितने भी एन एच है, इनका नंबर परिवर्तित कर दिया गया है, इनके नंबरों में चेंज कर दिए गए हैं। लेकिन ये पुराना जो नंबर है उसके अकॉर्डिंग एन एच सेवन सबसे लंबा भारत में स्थित राष्ट्रीय महामार्ग है, ठीक है बच्चों। इसका आंसर आएगा गए एन एच सेवन। इसके पश्चात देखते हैं तीसरा प्रश्न, राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक किस नदी पर तथा किन दो स्थानों के बीच पड़ता है? बच्चों national waterway N W one, national waterway one, N W one जो है वो किस नदी पर पड़ता है और किन दो स्थानों को मिलाता है, ये प्रश्न ये पूछ रहा है। इसके ऑप्शंस है ब्रह्मपुत्र सादिया धुबरी के बीच में, बिल्कुल नहीं। गंगा नदी पर हल्दिया इलाहाबाद के बीच, बिल्कुल सही, ये एन एच, ये एन डब्ल्यू वन है। पश्चिमी तट नहर और कोट्टापुरम से कोल्लम और उपरोक्त सभी, बिल्कुल नहीं बच्चों। इसका आंसर आएगा ख, गंगा नदी पर हल्दिया इलाहाबाद के मध्य, इलाहाबाद का नया नाम है बच्चों प्रयागराज, तो हल्दिया और प्रयागराज के मध्य जो स्थित एन डब्ल्यू है वो उसका नाम है एन डब्ल्यू वन, ठीक है बच्चों। राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक किस नदी पर है? गंगा नदी पर है। और कहाँ कहाँ के बीच में है?
पश्चिम बंगाल में स्थित हल्दिया से लेकर के उत्तर प्रदेश में स्थित प्रयागराज या इलाहाबाद तक है। ठीक है, गंगा नदी पर। इस प्रकार से हमने देखा तीसरा प्रश्न। चौथा प्रश्न है बच्चों, निम्नलिखित में से किस वर्ष में पहला रेडियो कार्यक्रम प्रसारित हुआ था? हमने पिछली क्लास में देखा था रेडियो कार्यक्रम के अंतर्गत कि सबसे पहला कौन सा हुआ था। पहला ऑप्शन है 1911, नहीं। दूसरा है 1936, नहीं। तीसरा है 1927, नहीं। और चौथा है 1923, बिल्कुल सही। तो बच्चों पहला जो रेडियो स्टार्ट हुआ था रेडियो क्लब, कहाँ पर? बम्बई में। तो बम्बई में रेडियो क्लब के अंतर्गत पहला जो रेडियो का कार्यक्रम प्रसारित हुआ था वो कब हुआ था? 1923 में रेडियो क्लब के द्वारा। ठीक है बच्चों, इसके पश्चात देखते हैं ऐसे प्रश्न जिनका आंसर हमें 30 शब्दों में देने हैं। 30 शब्दों में जिनका आंसर देने हैं वो प्रश्न पहला है, परिवहन किन क्रियाकलापों को अभिव्यक्त करता है? परिवहन के तीन प्रमुख प्रकारों के नाम बताइए। बच्चों ये परिवहन के बारे में पूछ रहा है कि परिवहन किन क्रियाकलापों को अभिव्यक्त करता है और परिवहन के तीन प्रमुख प्रकारों के नाम हमें बताने हैं। तो इसमें दो प्रश्न हैं, एक प्रश्न यह है और दूसरा प्रश्न यह है। ठीक है, तो आइए इसका आंसर किस प्रकार से देंगे। परिवहन कच्चे मालों को मंडियों तथा कारखानों तक पहुंचाता है, तैयार उत्पादित माल को बाजार तक भेजता है ताकि उपभोक्ताओं को यह माल उपलब्ध हो सके। इस प्रकार परिवहन मानव के आर्थिक क्रियाकलापों की अभिव्यक्ति करता है। परिवहन के मुख्य तीन प्रकार हो सकते हैं, स्थल परिवहन, जल परिवहन और वायु परिवहन। तो बच्चों हमने इस तरीके से इस प्रश्न में देखा कि परिवहन क्यों इंपॉर्टेंट है, परिवहन की आवश्यकता क्यों होती है और ये आर्थिक क्रियाकलाप किस तरीके से प्रभावित हमें करता है। और इसके तीन प्रमुख जो प्रकार है वो है स्थल परिवहन, जल परिवहन और वायु परिवहन। ठीक है बच्चों, इस प्रकार का हमारा ये प्रश्न पूरा हुआ। इसके पश्चात है अगला प्रश्न, पाइपलाइन परिवहन से लाभ व हानि की विवेचना करें। पाइपलाइन जो परिवहन होता है बच्चों, उसे किस प्रकार के लाभ होते हैं और किस प्रकार की हानि हमें देखने को मिलती है। तो आइए देखते हैं किस प्रकार से लिखेंगे कि पाइपलाइन परिवहन से लाभ, पाइपलाइनों द्वारा जल, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस आदि तरल एवं प्रवाही पदार्थों का लंबी दूरी तक परिवहन अत्यधिक सुविधापूर्व एवं सक्षम ढंग से किया जाता है। ये हम जानते हैं बच्चों। यह परिवहन माध्यम परिवहन के अन्य सभी माध्यमों से सस्ता है तथा इसके द्वारा ठोस पदार्थों को भी द्रवीय अवस्था में परिवर्तित कर परिवहित किया जा सकता है। तो ना केवल बच्चों द्रव व गैस पदार्थों को इसे परिवहित कर सकते हैं, बल्कि ठोस को भी। अब आप सोच रहे होंगे कि ठोस को कैसे परिवहित करेंगे पाइपलाइन के द्वारा, लेकिन बच्चों ठोस पदार्थ को द्रव अवस्था में परिवर्तित करके या लसलसा जैसी उसकी अवस्था बना करके उसको भी हम एक स्थान से दूसरे स्थान पर पाइपलाइन परिवहन के द्वारा भेज सकते हैं। ठीक है बच्चों, इसके पश्चात देखते हैं परि-, पाइपलाइन परिवहन की हानि। पाइपलाइन परिवहन द्वारा केवल द्रवीय पदार्थों का परिवहन किया जा सकता है। पाइपलाइनों की सुरक्षा तथा मरम्मत कार्य भी कठिन होता है तथा इससे कभी किसी बड़ी दुर्घटना की संभावना बनी रहती है। बच्चों ज्वलनशील पदार्थ होते हैं मुख्यतः जैसे कि तेल, जिसे पेट्रोलियम कहते हैं, तेल तथा प्राकृतिक गैस, ये दोनों परिवहन जब हम करते हैं पाइपलाइन के द्वारा तो एक स्थान से दूसरे स्थान पर लंबी दूरियों के द्वारा हम इसे पहुंचाते हैं, तो बीच में कहीं दुर्घटना होने की संभावना भी हो जाती है। यदि ये किसी भी प्रकार से रिसाव हो गया, निकल गया और चिंगारी वहां पर लग गई तो बहुत बड़ी मात्रा में दुर्घटना वहां पर हो सकती है। इसके अलावा चूंकि बच्चों यह जो पाइपलाइन है इसकी सुरक्षा करना भी बड़ी समस्या की बात है। अंडरग्राउंड हो या धरातल पर हो, दोनों प्रकार की इसकी सुरक्षा करना बड़ी टिपिकल मामला है, बड़ी चुनौती भरा होता है। ठीक है, इस कारण से यह पाइपलाइन परिवहन की हानि होती है। इसके बाद अगला देखते हैं बच्चों प्रश्न, संचार से आपका क्या तात्पर्य है? संचार किसे कहते हैं, संचार क्या होता है? संचार वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्तियों के विचार, दर्शन और संदेशों का स्थानांतरण एक स्थान से दूसरे स्थान अथवा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक होता है। वह प्रक्रिया है जिसमें विचार, दर्शन और संदेशों का, विचार, दर्शन और संदेशों का स्थानांतरण एक स्थान से दूसरे स्थान पर या एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक स्थानांतरण होता है। अतः किसी भी माध्यम से सूचना के उद्गम से लक्ष्य की ओर पहुंचने की क्रिया संचार कहलाती है। बच्चों, एक ए नाम का लड़का है और एक बी नाम का लड़का है, ठीक है। इसने कोई संदेश इसको भेजे, किसी भी प्रकार के संदेश हो सकते हैं, सूचना हो सकती है। यदि ए ने बी को भेजा तो उद्गम स्थान कहां पर है संदेश का? ए, और लक्ष्य क्या हो गया? बी। अर्थात ए से बी तक यदि कोई संदेश पहुंचाया गया तो उसे क्या कहेंगे? संचार कहते हैं। ठीक है, यह व्यक्तिक भी हो सकता है, ठीक है, जैसे कि हमने देखा संचार के प्रकारों में यह व्यक्तिक भी हो सकता है और सार्वजनिक भी हो सकता है। व्यक्तिक के अंदर एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से कहेगा और सार्वजनिक में एक व्यक्ति जनसाधारण को संबोधित करके कहेगा। ठीक है, जनसाधारण के रूप में सार्वजनिक रूप से वो बात, संदेश, सूचना जाएगी। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से संचार होता है। अगला प्रश्न है हमारा, भारत में वायु परिवहन के क्षेत्र में एयर इंडिया तथा इंडियन के योगदान की विवेचना करें।
बच्चों, वायु परिवहन के अंदर एयर इंडिया और इंडियन, ये दोनों कंपनी है, सरकारी कंपनी थी, इनका क्या योगदान है, आइए इसके बारे में चर्चा करते हैं। भारत में एयर इंडिया नौभार तथा यात्रियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय वायु परिवहन की सुविधा प्रदान करता है, जबकि इंडियन, पूर्व में इंडियन एयरलाइंस था इसका नाम, घरेलू वायु परिवहन के क्षेत्र में अपनी सेवाएं प्रदान करते हैं। लेकिन बच्चों, जैसे कि मैंने बताया था, वर्तमान में इंडियन का एयर इंडिया में विलय कर दिया गया है। ठीक है, जो वर्तमान में इंडियन जो कंपनी है उसका एयर इंडिया में ही विलय कर दिया है। और मूलतः इसमें अंतर क्या था, एक तो था बच्चों अंतर्राष्ट्रीय वायु परिवहन के लिए और एक था देशज। देशज अर्थात केवल देश में ही, देश के आंतरिक हिस्सों में ही एक स्थान से दूसरे स्थान पर वायु परिवहन के लिए। लेकिन बच्चों बाद में इंडियन जो कंपनी थी, ठीक है, जो कि घरेलू वायु परिवहन का काम करती थी, उसको एयर इंडिया में ही तब्दील कर दिया या उसमें ही उसका विलय कर दिया गया। ठीक है, इसके पश्चात देखते हैं अगला प्रश्न, जिसका आंसर हमें 150 शब्दों में देने हैं। ठीक है बच्चों, पहला प्रश्न है, भारत में परिवहन के प्रमुख प्रकार कौन-कौन से हैं, इसके विकास को प्रभावित करने वाले कारकों की विवेचना करें। तो बच्चों ये है दो प्रश्न हुए इसमें मुख्यतः। पहला प्रश्न है भारत में परिवहन के प्रमुख प्रकार कौन-कौन से हैं, और इसका दूसरा पार्ट है इसके विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं। तो बच्चों आइए देखते हैं किस प्रकार से लिखेंगे। भारत में परिवहन के प्रमुख तीन प्रकार स्थल, जल तथा वायु हैं, जिन्हें नीचे दी गई तालिका के अनुसार विभक्त किया जा सकता है। तो बच्चों देखते हैं, हमने तालिका देखी भी थी कि परिवहन के साधन तीन प्रकार से, स्थल परिवहन, जल परिवहन और वायु परिवहन, तीन प्रकार से देखे गए हैं। स्थल परिवहन को भी तीन परिवहनों में बांटा गया है, सड़क परिवहन, रेल परिवहन और पाइपलाइन परिवहन। ठीक है बच्चों, परिवहन के साधनों को तीन भागों में बांटा, स्थल परिवहन, जल परिवहन और वायु परिवहन। स्थल परिवहन जो जमीन पर चलते हैं, धरातल पर, स्थल खंड पर चलते हैं, उसमें सड़क सबसे पहला, दूसरा है बच्चों रेलवे, ठीक है, और तीसरा है पाइपलाइन परिवहन। ठीक है, इसके पश्चात देखते हैं जल परिवहन में अंतः स्थलीय, स्थल के अंदर, और दूसरा है सागरीय या महासागरीय जलीय परिवहन। अंतःस्थलीय में बच्चों नहरों के द्वारा या नदी के द्वारा एक देश के अंदरिक आंतरिक हिस्सों में ही परिवहन किया जाता है, जल परिवहन किया जाता है अंतःस्थलीय में। जबकि सागरीय व महासागरीय परिवहन में सागरों में या अथाह महासागरों में एक देश से दूसरे देश में, या भारत की मैं बात करूं बच्चों तो एक स्थान से दूसरे स्थान पर अरब सागर, बंगाल की खाड़ी या हिंद महासागर का प्रयोग करते हुए हम इसका प्रयोग करते हैं। तो इस प्रकार से जलीय परिवहन होता है। वहीं वायु परिवहन में बच्चों राष्ट्रीय वायु परिवहन और अंतर्राष्ट्रीय वायु परिवहन। देश के आंतरिक हिस्सों में एक स्थान से दूसरे स्थान पर, यदि मैं बात करूं जयपुर से कोलकाता जा रहे हैं तो वो कैसा होगा, राष्ट्रीय, ठीक है। और यदि मैं बात करूं जयपुर से यदि हम बात कर जा रहे हैं लंदन या दिल्ली से जा रहे हैं लंदन, तो वो कैसा होगा, अंतर्राष्ट्रीय परिवहन, वायु परिवहन। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से इस परिवहन के साधनों को हमने बांटा। ठीक है, अब परिवहन के प्रकारों के विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन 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 से हैं, इसके बारे में चर्चा करेंगे। भारत में परिवहन के प्रकारों के विकास को प्रभावित करने वाले कारकों में निम्नलिखित उल्लेखनीय है। पहला है बच्चों भौतिक कारक, कि भौतिक कारक कौन-कौन से हैं और उनके आधार पर किस प्रकार से परिवहन का जो प्रकार है उनमें विकास होगा। उच्चावच संबंधी, उच्चावच स्थलीय परिवहन मार्गों के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। भारत के समतल भूभागों में सड़क व रेल मार्गों का अधिक विकास हुआ है, जबकि पर्वतीय भागों में स्थलीय परिवहन मार्गों का निर्माण कठिन व चुनौतीपूर्ण होता है, जिसके कारण यहाँ इनका विकास कम मिलता है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर पहला देखा हमने भौतिक कारक। भारत में उच्चावास किस प्रकार का है यह पता लगाने के पश्चात पता लगा है बच्चों कि यहाँ पर यदि यहाँ पर मैदानी भाग है, यदि बच्चों मैदानी भाग है तो यहाँ पर सड़क परिवहन और रेल परिवहन, इस प्रकार के परिवहनों का विकास ज़्यादा होगा। लेकिन बच्चों यदि पर्वतीय भाग है वहां इस प्रकार के परिवहन का विकास कम होगा। एक तो वहां इस, इस प्रकार के परिवहन का पर्वतीय भागों में निर्माण भी कम हो पाएगा, क्योंकि निर्माण की लागत बढ़ जाएगी और उबड़ खाबड़ पर्वतीय क्षेत्रों में इस प्रकार के सड़क और रेल निर्माण संभावना कम रहती है। ठीक है, तो विभिन्न प्रकार के प्राकृतिक अवरोध भी बच्चे यहाँ पर देखने को मिलते हैं, जिससे कि स्थल खंडों में विशेष रूप से सड़क और रेल परिवहन का विकास पर्वतीय क्षेत्रों में, उबड़ खाबड़ क्षेत्रों में नहीं हो पाता। ठीक है बच्चों, इसके पश्चात देखते हैं दलदली भागों, बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों तथा भूमि अपरदन से प्रभावित क्षेत्रों में भी स्थलीय परिवहन मार्गों का सीमित स्तर पर ही विकास संभव है। तो ऐसे क्षेत्र जहां दलदली भाग है, बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है और भूमि अपरदन वाले क्षेत्र, ठीक है, चंबल वाला जो एरिया होता है बच्चों उस तरीके के, तो उनमें उन क्षेत्रों में भी सड़क और रेल परिवहन संभव नहीं हो पाता, उनकी संभावना वहाँ कम होती है। क्यों होती है? क्योंकि बच्चों यहाँ पर स्थल, स्थल में प्राकृतिक अवरोध देखे जाते हैं, इस वजह से तो उनकी निर्माण में लागत भी ज़्यादा आती है और रखरखाव भी संभव नहीं हो पाता है। ठीक है, तो दूसरा कारक है बच्चों जलवायु।
बच्चों जलवायु का भी यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण स्थान रहता है, क्योंकि वहाँ पर तापमान और वर्षा किस प्रकार की है, ठीक है, तापमान और वर्षा किस प्रकार के है उस क्षेत्र में, इस पर भी प्रभावित होता है वहाँ का परिवहन। तो देखते हैं, अधिक वर्षा वाले पूर्वोत्तर क्षेत्रों तथा पश्चिमी घाट के समतल व पर्वतीय क्षेत्रों में सीमित स्तर पर ही स्थलीय परिवहन मार्गों पर विकास हो पाया है। इसी प्रकार पश्चिमी राजस्थान के शुष्क रेगिस्तानी भागों में भी स्थलीय परिवहन मार्गों का विकास बहुत कम देखने को मिलता है। जब बहुत अधिक मात्रा में वर्षा होती है, जैसे पश्चिमी घाट है, पूर्वोत्तर भारत है, ठीक है, उस तरीके के क्षेत्रों में, क्या मैं बात करूं पश्चिमी राजस्थान के रेगिस्तान वाला इलाका, उन क्षेत्रों में भी प्राकृतिक अवरोध होने के कारण बच्चों और जलवायु की कठिनता के कारण, विषम जलवायु के कारण वहाँ स्थल परिवहन की संभावनाएं कैसी है, सीमित है, जिससे कि वहाँ परिवहन का विकास ज़्यादा नहीं हो पाया है। इसके पश्चात देखते हैं तीसरा आर्थिक कारक। देश में आर्थिक रूप से संपन्न क्षेत्रों में सड़क व रेल मार्गों का उच्च घनत्व है, जबकि आर्थिक दृष्टि से पिछड़े क्षेत्रों में स्थलीय परिवहन मार्गों का घनत्व न्यून मिलता है। इसके अलावा जनसंख्या घनत्व, सामाजिक व सांस्कृतिक कारक तथा राजनीतिक कारकों का योगदान भी स्थलीय परिवहन मार्गों के विकास पर देखने को मिलता है। तो बच्चों आर्थिक कारक भी एक महत्वपूर्ण माना गया है, क्योंकि जहां जिन क्षेत्रों का विकास या आर्थिक स्तर पर जिनका विकास ज़्यादा हुआ है वहां परिवहन के साधन, चाहे विभिन्न प्रकार के रेल हो बच्चों, सड़क हो या वायु हो, विभिन्न प्रकार के परिवहन के जो साधन हैं वहाँ अच्छे स्तर के देखे जाते हैं। लेकिन आर्थिक रूप से जो पिछड़े क्षेत्र हैं वहाँ ये साधन कम देखने को मिलते हैं। इसके अलावा बच्चों में बात करूँ तो जनसंख्या का घनत्व वहाँ उस क्षेत्र में कैसा है ये भी देखा जाएगा। यदि जनसंख्या का घनत्व बहुत कम है तो वहाँ परिवहन के साधन कम मिलेंगे, उच्च घनत्व होने पर परिवहन के साधन हो सकता है कि ज़्यादा अच्छे मिले। सामाजिक सांस्कृतिक कारक, वहाँ पर सामाजिक और कल्चर वहाँ का किस प्रकार का है, सांस्कृतिक स्तर किस प्रकार का है, यह भी देखने को मिलेगा। और राजनीतिक कारक भी बच्चों यहाँ पर इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। विशेष रूप से मैं बात करूँ तो पिछले कुछ दशकों से बिहार और पश्चिम बंगाल के जो सांसद हैं वो ही रेल मंत्री बनते आए हैं, तो इस कारण से उन राज्यों में रेल परिवहन अच्छा विकास कर पाया है। तो कुछ राजनीतिक कारक भी इसमें हो सकते हैं। ये एक छोटा सा एग्जाम्पल है, ठीक है बच्चों, इस प्रकार से हमने यहाँ देखे। अगला प्रश्न है, पाइपलाइन परिवहन से लाभ व हानि की विवेचना करें। पाइपलाइन परिवहन जो होता है उससे लाभ व हानि किस प्रकार की होती है उसकी हमें विवेचना करनी है।
पाइपलाइन तरल पदार्थों एवं गैस की लंबी दूरियों के परिवहन के लिए सबसे सुविधाजनक साधन है। भारत में पाइपलाइन परिवहन एक नवीन उपलब्धि है। भारत में सबसे पहली पाइपलाइन असम में तेल परिवहन के लिए बनाई गई थी। पाइपलाइन परिवहन के प्रमुख लाभ व हानि निम्नलिखित है। तो पहली पाइपलाइन परिवहन भारत में कहाँ बनाई गई थी बच्चों? असम में। ठीक है, हमने देखा था पाइपलाइन परिवहन के अंतर्गत भी, और यह बहुत ही नवीन उपलब्धि है, नए स्तर पर इस पर काम हो रहे हैं और लगातार रूप से इसको भविष्य का परिवहन भी कहते हैं। बच्चों पाइपलाइन परिवहन को भविष्य का परिवहन कहते हैं। हो सकता है भविष्य में इसमें ज़्यादा संभावना है और ठोस पदार्थों को भी द्रव अवस्था में ला करके ज़्यादा मात्रा में पाइपलाइन परिवहन का विकास हो पाए। ठीक है बच्चों, पाइपलाइन परिवहन के लाभ। तो पहला लाभ है बच्चों, पाइपलाइन परिवहन सस्ता एवं सुविधाजनक साधन है। हम जानते हैं पाइपलाइन परिवहन सस्ता है और सुविधाजनक है। पाइपलाइनें गैस एवं तरल पदार्थों के लंबी दूरी तक परिवहन हेतु अत्यधिक सुविधाजनक एवं सक्षम परिवहन प्रणाली है। ठीक है बच्चों, तो ये सुविधाजनक भी है और सक्षम भी है। विशेष रूप से लंबी दूरी की यदि मैं बात करूं तो ये बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। तीसरा है, इनका निर्माण दुर्गम क्षेत्रों, घने वनों, मरुस्थलों और पर्वतों पर भी आसानी से किया जा सकता है। ठीक है बच्चों, तो जो प्राकृतिक अवरोध वाले जो क्षेत्र है उन क्षेत्रों में भी पाइपलाइन परिवहन आसानी से किया जा सकता है। नेक्स्ट है बच्चों, सड़क व रेल परिवहन की तुलना में पाइपलाइन द्वारा वस्तुओं के परिवहन में कम समय लगता है और ऊर्जा भी कम लगती है और साथ में रुपया पैसा भी कम लगता है, खर्च भी यहाँ पर कम आता है। ठीक है बच्चों, यह प्रदूषण रहित परिवहन का साधन है। इसके संचालन एवं रखरखाव में बहुत कम व्यय होता है। ठीक है, खर्चा बहुत कम इसमें आता है और ऊर्जा का जो उपयोग है वो भी इसमें बहुत कम होता है। माना कि बच्चों हम पेट्रोलियम को पेट्रोलियम को सड़क या रेल परिवहन के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर टैंकरों के द्वारा पहुंचाए और उसकी तुलना में इसको पाइपलाइन के द्वारा पहुंचाए तो कौन सा सस्ता लगेगा, कौन किसमें कम खर्चा आएगा? बिल्कुल सही बच्चों, पाइपलाइन में खर्चा कम आएगा। वहीं टैंकरों के द्वारा चाहे सड़क से हो चाहे रेल से हो, तो दोनों के द्वारा यदि हम एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाएंगे बच्चों तो खर्चा ज़्यादा आएगा, साथ ही ऊर्जा भी अधिक लगेगी। ठीक है बच्चों, प्रदूषण भी ज़्यादा होगा। तो इस प्रकार से यहाँ हमने इसके लाभ देखे। अब देखते हैं इसकी हानियाँ।
पाइपलाइन परिवहन की हानि। पाइपलाइन से केवल द्रवीय पदार्थों जैसे खनिज तेल, पानी या गैस का ही परिवहन किया जा सकता है। दूसरा है, पाइपलाइनों की सुरक्षा व मरम्मत कार्य भी कठिन होता है तथा इनमें कभी भी किसी बड़ी दुर्घटना की संभावना बनी रहती है। इसके बारे में हमने पहले भी पढ़ा था। तो इस प्रकार से केवल द्रवीय पदार्थों का ही यह परिवहन कर सकता है, ठीक है, चाहे गैस हो या द्रव हो। दूसरा इसमें क्या है कि इसकी सुरक्षा और मरम्मत इसमें ज़्यादा आवश्यकता होती है और कभी दुर्घटना होने की भी संभावना बढ़ जाती है बच्चों, ठीक है। इसके अलावा एक बार पाइपलाइन बिछा देने के पश्चात इसकी क्षमता में वृद्धि अथवा कमी नहीं की जा सकती। एक बार यदि हमने पाइपलाइन बिछा दी तो उस पाइपलाइन को कम या पतला या मोटा हम नहीं कर सकते। यदि हमें उसकी आवश्यकता हुई बच्चों तो हम क्या करेंगे, दूसरी नई पाइपलाइन ही हमें उसमें बिछानी होगी। पुरानी पाइपलाइन तो एक बार बिछ गई तो बिछ गई, उसमें परिवर्तन हम नहीं कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। पाइपलाइन को केवल निश्चित स्थानों के लिए ही प्रयोग किया जा सकता है, हर जगह पाइपलाइन प्रयोग नहीं कर सकते हैं। पाइपलाइन से पदार्थों के रिसाव का पता लगाना बहुत ही कठिन होता है। तो ये बहुत प्रकार के बच्चों इस तरीके के केसेस भी हैं कि कहीं बीच में से तेल की चोरी कर ली जाती है, ठीक है, तेल पेट्रोलियम को निकाल लिया जाता है और उसका या फिर उसका प्राकृतिक रूप से भी रिसाव हो सकता है। तो उस प्रकार के कंडीशन में हम उसको पता लगाना बहुत ही कठिन होता है, ठीक है। तो यहाँ इस प्रकार की हमने पाइपलाइन की कमियां देखी, ठीक है बच्चों। इसके बाद देखते हैं अगला प्रश्न। तीसरा प्रश्न है, भारत में आर्थिक विकास में सड़कों की भूमिका का वर्णन करें कि भारत में आर्थिक विकास में सड़कों की क्या भूमिका है, ठीक है बच्चों। भारत के आर्थिक विकास में सड़कों का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। भारत में प्रतिवर्ष लगभग पिचासी प्रतिशत, बच्चों कितना, पिचासी प्रतिशत यात्री तथा सत्तर प्रतिशत भार यातायात का परिवहन किया जाता है। पिचासी प्रतिशत यात्री और सत्तर प्रतिशत बाहर यातायात, ठीक है, वो किससे करते हैं, सड़कों के द्वारा करते हैं, ठीक है बच्चों। सड़क मार्गों का परिवहन से निर्माण केंद्रों में उत्पादित विभिन्न वस्तुओं को सीधे उपभोक्ताओं तक पहुंचाया जाता है तथा यह दरवाजे से दरवाजे तक, अर्थात डोर टू डोर, जिसे हम क्या बोलते हैं, डोर टू डोर, कि घर के प्रत्येक दरवाजे तक यह परिवहन सेवा उपलब्ध कराने वाला महत्वपूर्ण साधन है, ठीक है। तो यदि हम हमारे घर पर यदि हम कोई सामान मंगाते हैं तो बच्चों ट्रेन से नहीं आ सकता, वायुयान से भी नहीं आ सकता और जल परिवहन से भी नहीं आ सकता। तो किसके द्वारा आएगा बच्चों, सड़क परिवहन के द्वारा आएगा। तो हम इसके बारे में बात करें तो डोर टू डोर दरवाजे तक यदि हमारे सामानों की पहुंच यदि कोई होती है तो किसके द्वारा होती है? सड़क परिवहन के द्वारा होती है बच्चों। इसके अलावा मैं बात करूं तो निर्माण केंद्रों, जहां उसका निर्माण कर, कर रहे हैं, उद्योग कर रहे हैं, वहां पर उत्पादित विभिन्न वस्तुओं को सीधे उपभोक्ताओं तक यह पहुंचाता है, इसलिए इसकी महत्वपूर्ण भूमिका है। भारत के आर्थिक विकास में सड़कों की भूमिका निम्नलिखित क्षेत्रों में उल्लेखनीय है। पहला है बच्चों, सड़कों के विकास ने गहन व विस्तृत कृषि को संभव बनाया है। साथ ही कृषि उपजों की गंतव्य स्थलों तक सुलभ पहुंच ने भारत के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। बच्चों, सड़कों के विकास ने क्या किया है? कृषि का विकास भी किया है। जहां बच्चों गांव तक, छोटे-छोटे कस्बों तक, ढाणियों तक, छोटे-छोटे जगह तक सड़कों का जाल बिछ गया है। यदि छोटे स्थानों तक बच्चों, छोटे स्थानों तक बड़े स्थान से सड़क बिछ रही है तो वहाँ कनेक्टिविटी बन रही है। तो वहाँ कनेक्टिविटी बनने के कारण लगातार रूप से उपकरण हो, ठीक है, कृषिगत उपकरण हो, बीज हो, खाद हो, या विभिन्न प्रकार की जो सुविधाएं हैं बच्चों, ट्रैक्टर हो, विभिन्न प्रकार की जो सुविधाएं हैं वो बड़े नगरीय केंद्रों से या बड़े क्षेत्रों से छोटे क्षेत्रों में जहां कृषि का विकास हो रहा है, गांवों तक, ढाणियों तक, वहां तक पहुंच हो सकता है। और इसी के साथ ही यहां जो उत्पादित कृषिगत जो कार्य हैं या कृषिगत उत्पाद है बच्चों, वो भी बड़े केंद्रों तक, मंडियों तक, बाजारों तक जा सकता है। तो इस प्रकार से सड़कों का विकास विशेष रूप से कृषि में भारी मात्रा में योगदान देता है। ठीक है बच्चों, दूसरा है सड़कों के विकास ने देश में औद्योगिक विकास को भी पर्याप्त प्रोत्साहन दिया है। तो बच्चों, कच्चा माल को इंडस्ट्री तक अर्थात निर्माण केंद्रों तक और निर्माण केंद्रों से उद्योग केंद्रों से वहां से बाजार तक, तो बाजार तक पहुंचाने के लिए क्या होगा? सड़कों का एक जाल होगा। ये क्या है? इंडस्ट्री है। और ये क्या है? मार्केट है। और ये क्या है? रॉ मटेरियल, कच्चा माल। तो कच्चा माल के उत्पादित क्षेत्रों से बच्चों, कच्चा माल के उत्पादित क्षेत्रों से क्या होगा? इंडस्ट्री तक, निर्माण केंद्रों तक और निर्माण केंद्रों से बाजार तक। ये कौन करता है, किसके द्वारा होता है बच्चों? बिल्कुल सही, सड़क के द्वारा होता है। तो इन सड़कों ने औद्योगिक विकास को भी भारी मात्रा में परिवर्तित किया है। हमारे औद्योगिक विकास को सड़कों का बहुत बड़ा योगदान है। तीसरा, सड़कों के विकास ने संपूर्ण देश में विभिन्न वस्तुओं के मूल्यों में मिलने वाले अंतर को भी कम कर दिया है। यदि मैं बात करूं बच्चों, एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में मूल्यों का अंतर, वस्तुओं के मूल्य में अंतर यदि यदि होता है तो उसको भी इन सड़कों के विकास ने कर दिया है। कैसे किया है बच्चों, मैं बताता हूं आपको कि माना कि गांव है बच्चों, गांव है और उस गांव में किसी सामान की रेट पिचहत्तर रुपये है, ठीक है बच्चों, गांव है और उसमें पिचहत्तर रुपये कोई सामान है और शहर में वही सामान साठ रुपये का मिल रहा है, ठीक है, तो गांव में जाने के लिए पंद्रह रुपये एक्स्ट्रा दे रहे हैं, क्योंकि स्थानीय लेवल पर यदि वहाँ कनेक्टिविटी गांव से शहर की, यदि पास वाले कस्बे या शहर की कनेक्टिविटी अच्छी है, दस किलोमीटर पंद्रह किलोमीटर, ठीक है, छो, छोटी दूरी पर, तो व्यक्ति गांव से शहर जा सकता है सामान लेने के लिए और ये पंद्रह रुपए का लाभ भी वो प्राप्त कर सकता है। कैसे कर सकता है कि इन दोनों में जो मूल्य का जो अंतर है वो अंतर कम हो सकता है यदि बड़ी तादाद में ये सामान ले। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से जो वस्तुओं के मूल्यों का जो अंतर है वो भी कम हो गया है। इसी प्रकार से छोटे शहर से बड़े शहर, ठीक है, या फिर बड़े शहर से महानगर की ओर यदि हम बात करें तो वहाँ भी मूल्यों के मूल्यों में अंतर कम हो गया है। ठीक है बच्चों, इसके बाद देखते हैं समय व धन की बचत को बढ़ावा मिलता है। द्रुत गति से चलने वाले परिवहन के साधन, चाहे रेल हो चाहे सड़क हो, ठीक है बच्चों, चाहे वायु परिवहन हो, द्रुत गति से जो चलते हैं वो समय और धन की बचत भी वहां पर होती है। इसके अलावा प्राकृतिक संसाधनों के विदोहन को भी बल मिलता है। प्राकृतिक संसाधनों का जो दोहन है उस वो भी अच्छे तरीके से हम कर सकते हैं, चाहे कोयला हो, चाहे लोह अयस्क हो, चाहे दूसरे प्रकार के कोई सा भी प्राकृतिक संसाधन हो। सड़क परिवहन ने श्रम को गतिशील बनाकर बेरोजगारी की समस्या को भी कम कर दिया है। गांवों से शहर, ठीक है बच्चों, लगातार रूप से मजदूरों का प्रवास देखा गया है, डेली प्रवास, रोजाना का प्रवास, जो एक गांव से पास वाले बड़े कस्बे में या एक कस्बे से दूसरे पास वाले शहर में या एक शहर से दूसरे महानगरों में जो रोजगार के लिए जाते हैं वो शाम को वापस अपने स्थान पर, अपने घरों पर आ सकते हैं यदि वहाँ पर परिवहन के साधन अच्छे हुए तो। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से बेरोजगारी की जो समस्या है विशेष रूप से बच्चों ग्रामीण क्षेत्रों में, वहाँ भी यह कम हो सकती है और ऐसा देखा भी गया है। ठीक है, तो श्रम की गतिशीलता, श्रम की गतिशीलता का मतलब हुआ बच्चों मजदूरों का एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना, जहां उनको रोजगार अच्छे प्रकार से मिल सके, तो वो भी यहाँ पर देखी गई है। अगला है बच्चों अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न। जो अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न कौन-कौन से हो सकते हैं, इसमें बहुविकल्पीय प्रश्नों में पहला प्रश्न है, निम्न में से किस शासक ने शाही राजमार्ग का निर्माण करवाया? तो बच्चों निम्न में से ऐसा कौन सा शासक था जिसने शाही राजमार्ग का निर्माण करवाया था? पहला ऑप्शन है शेर शाह सूरी, दूसरा अकबर, तीसरा जहांगीर और चौथा है बच्चों राणा सांगा। ठीक है, तो इसमें सही आंसर आएगा कै शेर शाह सूरी ने शाही राजमार्ग का निर्माण करवाया था। वे प्रमुख सड़कें जिन्हें केंद्र सरकार द्वारा निर्मित एवं अनुरक्षित किया गया है कहलाती है। कौन सी सड़कें हैं जिन्हें केंद्र सरकार के द्वारा निर्मित किया गया है और अनुरक्षित किया गया है? पहला ऑप्शन है बच्चों राज्य राजमार्ग, दूसरा केंद्रीय सड़कें, तीसरा राष्ट्रीय राजमार्ग और चौथा है सीमावर्ती सड़कें।
इसमें आंसर आएगा बच्चों ग राष्ट्रीय राजमार्ग, नेशनल हाईवे। अगला प्रश्न है बच्चों, भारतीय राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरण की स्थापना कब हुई थी? पहला ऑप्शन है 1990, दूसरा उन्नीस सौ पचानवे, तीसरा 2005 और चौथा है 2012। हमने पढ़ा था बच्चों, इसका सही आंसर आएगा उन्नीस सौ पिचानवे में राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरण की स्थापना हुई थी। इसके बाद है बच्चों, निम्नलिखित में से किस वर्ष भारत में रेल परिवहन की शुरुआत हुई थी? भारत में बच्चों रेल परिवहन की शुरुआत कब हुई थी? पहला ऑप्शन है अठारह सौ तिरपन, दूसरा है अठारह सौ चौहत्तर, तीसरा है उन्नीस सौ अट्ठावन, चौथा है 2005। तो सही आंसर अठारह सौ तिरपन में मुंबई से ठाणे के मध्य, ठीक है, हमें पता है इस बात का। चौथा है बच्चों, भारत में प्रथम रेलवे लाइन निम्न में से किन नगरों के मध्य निर्मित की गई थी? यह अभी हमने देखा था बच्चों कि मुंबई से गोवा बिल्कुल नहीं, मुंबई से पुणे बिल्कुल नहीं, मुंबई से ठाणे बिल्कुल सही और मुंबई अहमदाबाद नहीं। तो इसका राइट आंसर आएगा ग मुंबई ठाणे, ठीक है बच्चों। इसके पश्चात है दक्षिणी पूर्वी रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? दक्षिणी पूर्वी जो रेलवे है उसका मुख्यालय कोलकाता में है, सिलासपुर में नहीं है, नागपुर में नहीं है, भुवनेश्वर में भी दक्षिण पूर्वी रेलवे का मुख्यालय नहीं है। तो आंसर आएगा कोलकाता में, ठीक है बच्चों। इसके पश्चात कोंकण रेलवे के भागीदार राज्य कौन से हैं? महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक बिल्कुल सही है। महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल नहीं, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश नहीं, कर्नाटक, गोवा, केरल नहीं। तो इसका आंसर आएगा बच्चों महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक। कोंकण रेलवे यहाँ इन राज्यों से होकर के निकलती है, ठीक है बच्चों। इसके पश्चात है अगला, भारत के राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या दो का विस्तार कहाँ मिलता है? N W two, N W two कहाँ से कहाँ का जा रहा है? हमें पता है बच्चों, इलाहाबाद से पटना नहीं, पटना से हल्दिया नहीं, सदिया से धुबरी बिल्कुल सही, और कोट्टापुरम से कोल्लम नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा बच्चों? गए सदिया से धुबरी किस नदी पर? ब्रह्मपुत्र नदी पर। तो ब्रह्मपुत्र नदी पर सदिया से धुबरी भारत का राष्ट्रीय जल मार्ग संख्या दो है, ठीक है बच्चों। इसके पश्चात देखते हैं परिवहन का तीव्रतम साधन कौन सा है? जल परिवहन, वायु परिवहन, सड़क परिवहन और उपयुक्त परिवहन। तो वायु परिवहन परिवहन का तीव्रतम साधन है। सबसे तेज कौन चल सकता है? वायु परिवहन, जानते हैं हम ये सब। इसके पश्चात भारत में टेलीविजन का प्रसारण प्रारंभ कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ उनसठ में, उन्नीस सौ इकसठ में और उन्नीस सौ बहत्तर में। हम जानते हैं बच्चों उन्नीस सौ उनसठ में भारत में टेलीविजन का प्रसारण हुआ था, ठीक है बच्चों।
इसके बाद छोटे प्रश्न हैं, हम देख लेते हैं। परिवहन क्या है? एक स्थान से माल या सवारियों के विभिन्न माध्यमों से परिवहित होने की प्रक्रिया परिवहन कहलाती है। बहुत सारी परिभाषाएं हो सकती है बच्चों परिवहन की, तो जो आपको अच्छी लगे, मैंने भी कई सारी परिभाषाएं बताई है, तो जो बढ़िया लगे वो अच्छी लिख लेनी है, ठीक है। दूसरा है, भारत में सड़कों के विकास के लिए बनाई गई दो योजनाओं का नाम बताइए। तो बच्चों हमने इसी चैप्टर में पहली क्लास में देखा था कि भारत में सड़कों के विकास के लिए नागपुर योजना बनी थी और उसके पश्चात 20 वर्षीय सड़क योजना का निर्माण भी किया गया था, ठीक है बच्चों। इसके पश्चात अगला प्रश्न है, भारतीय सड़कों के कितने वर्गों में बांटा गया है? भारत में सड़कों को कितने वर्गों में बांटा गया है? हम जानते हैं पांच वर्गों में हमने इसे बांटा है। पहला है राष्ट्रीय महामार्ग, नेशनल हाईवे। ये कौन, इसका निर्माण कौन करता है बच्चों? केंद्र सरकार। केंद्र सरकार के द्वारा निर्मित और अनुरक्षित होती है। दूसरा है राज्य राजमार्ग, ये किसके द्वारा होता है? राज्य सरकार, स्थानीय जहां जिस राज्य में है उस राज्य सरकार का ये कार्य है। तीसरा है बच्चों जिला सड़कें, जो जिले की, जो जिले मुख्यालय को मुख्य नगरों से, जिले के अंदर जो मुख्य नगर है उनको जोड़ने का काम करती है। चौथा है बच्चों ग्रामीण सड़कें, ग्रामीण विशेष रूप से प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना इसमें शामिल की जाती है और यह गांवों के अंदर सड़कें होती है जो कस्बे से या जिला मुख्यालय को भी कभी-कभी गांव से जोड़ती है ग्रामीण सड़कें। और भारत में सर्वाधिक भी कौन सी है? ग्रामीण सड़कें हैं, 80% के साथ में बच्चों, ठीक है। और पांचवी है सीमावर्ती सड़कें, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है बच्चों, बीआरओ जिस पर काम करता है। और सीमावर्ती क्षेत्रों में विशेष रूप से प्राकृतिक रूप से जो समस्या वाले जो क्षेत्र है, चाहे चीन बॉर्डर हो चाहे पाकिस्तान बॉर्डर हो, उनमें बीआरओ काम करता है बच्चों, ठीक है। इसके पश्चात देखते हैं भारत के पर्वतीय क्षेत्रों में ग्रामीण सड़कों का घनत्व बहुत कम है, क्यों? कारण सहित स्पष्ट कीजिए। बच्चों भारत के पर्वतीय क्षेत्रों में ग्रामीण सड़कों का घनत्व कम है, इसका क्या कारण है हमें बताना है। हम जानते हैं कि पर्वतों में स्थलाकृतियों का स्वरूप कैसा है? ऊबड़ खाबड़ है, जिसके कारण सड़कें बनाना कठिन होता है। साथ ही इन भागों में आर्थिक विकास स्तर भी निम्न होता है, अतः पूंजी के भाव में सड़कें कम पाई जाती है। एक तो बच्चों यहाँ की स्थलाकृति भी कैसी है? ऊबड़ खाबड़ है पर्वतीय क्षेत्रों में। यदि यहाँ पर सड़कें बनाई जाए तो विभिन्न प्रकार के पुल और सुरंगों को भी बनाना पड़ेगा और पुल और सुरंग बनाने के लिए भारी मात्रा में पूंजी की आवश्यकता होती है। दूसरा, यहाँ का आर्थिक विकास भी कम हुआ है, इस वजह से यहाँ पर ग्रामीण सड़कों का घनत्व कम देखा गया है बच्चों, ठीक है।
अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरण क्या है? ठीक है, देखते हैं। भारतीय राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरण भूतल परिवहन मंत्रालय के अधीन एक स्वायत्त शासी निकाय है जो राष्ट्रीय महामार्गों के विकास, रखरखाव एवं परिचालन की जिम्मेदारी रखता है। कैसा निकाय है? जो राष्ट्रीय महामार्गों के विकास, रखरखाव और परिचालन की जिम्मेदारी रखता है। किस मंत्रालय के अधीन है? भारत भूतल परिवहन मंत्रालय के अधीन है। ठीक है बच्चों, इसके पश्चात देखते हैं अगला प्रश्न, उत्तर दक्षिण गलियारे के निर्माण का मुख्य उद्देश्य क्या था? ठीक है, उत्तर दक्षिण गलियारा हम जानते हैं, उत्तर दक्षिण गलियारा था, एक पूर्व पश्चिम गलियारा था। तो उत्तर दक्षिण गलियारा कहाँ से कहाँ है? श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ना। जो उत्तर में जम्मू कश्मीर है, उसका जो राजधानी है श्रीनगर, उसको दक्षिणतम जो हमारा क्षेत्र है कन्याकुमारी भारत का, ठीक है, उसको जोड़ने का काम कौन करता है? उत्तर दक्षिण गलियारा। ठीक है बच्चों, इसी प्रकार से अगला प्रश्न है, पूर्व पश्चिम गलियारे का निर्माण का उद्देश्य क्या था? सिलचर, सिलचर कहां पर है? नॉर्थ ईस्ट में, असम राज्य में, ठीक है, से लेकर के पोरबंदर गुजरात को जोड़ना, ये कहां पर है? पश्चिम में। तो पूर्व में सिलचर असम में स्थित और उसको पोरबंदर गुजरात में जो स्थित है वहां से जोड़ने का कार्य किसके द्वारा? पूर्व पश्चिम गलियारे के द्वारा किया जाता है बच्चों। ठीक है, इसके पश्चात है भारतीय रेलवे के संदर्भ में महात्मा गांधी के कथन को लिखिए। बच्चों, महात्मा गांधी जी ने, जो कि हमारे राष्ट्रपिता भी हैं, उन राष्ट्रपिता ने समय से पहले ही अपनी भविष्यवाणियों के द्वारा ये बता दिया था कि भविष्य में क्या होगा और इस प्रकार के कौन से विकास हमें करने चाहिए। तो उन्हीं के बारे में कहा गया है, भारतीय रेलवे में उन्हें क्या कहा कि भारतीय रेलवे के संदर्भ में महात्मा गांधी ने कहा था कि भारतीय रेलवे ने विविध संस्कृति के लोगों को एक साथ लाकर भारत के स्वतंत्रता संग्राम में योगदान दिया था। बच्चों, आज़ादी से पहले जो अंग्रेजों ने रेलवे का विकास किया, हम जानते हैं उन्होंने रेलवे का, का विकास अपने स्वार्थ के लिए किया था और अपनी भारत को लूटने के लिए किया था, लेकिन फिर भी कार्य चाहे जैसे भी किया हो उन्हें, उद्देश्य उनका जैसा भी हो, लेकिन उसके परिणाम स्वरूप एक कारण क्या बना? स्वतंत्रता संग्राम। जो भारतीय स्वतंत्रता संग्राम हुआ था उसमें भी रेलवे ने अपना भारी योगदान दिया। वो किस प्रकार से दिया बच्चों? क्योंकि रेलवे भारत, संपूर्ण भारत में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाती है और संपूर्ण भारत में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के कारण बच्चों विभिन्न संस्कृतियों को और विभिन्न लोगों को एकजुट करने में रेलवे ने बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया। तो गांधी जी ने क्या कहा कि विविध संस्कृतियों के लोगों को एकजुट करने में रेलवे का बहुत महत्वपूर्ण योगदान था। और वो बच्चों केवल आज़ादी से पहले की बात नहीं है, गांधी जी का ये कथन आज के परिप्रेक्ष्य में भी उतना ही संगत है।
आज के परिप्रेक्ष्य में भारतीय रेलवे ने उतना ही राष्ट्रीय एकता को मजबूत किया है जितना आज़ादी से पहले था। इसलिए रेलवे का जो उद्देश्य है वो राष्ट्रीय एकता को बढ़ाने का भी है। ठीक है बच्चों, इसके पश्चात देखते हैं उत्तरी पश्चिमी रेल मंडल का मुख्यालय कहाँ है। उत्तर पश्चिमी जो रेल मंडल है उसका मुख्यालय कहाँ है बच्चों? जयपुर में है। इसके पश्चात अगला प्रश्न है, भारत में ग्रांड ग्रेज रेलवे पटरियों के मध्य की दूरी कितनी होती है? ठीक है बच्चों, तीन प्रकार की हमने पटरियों की दूरी बताया था, जिसमें जो ब्रांड गेज है उसकी पटरियों की मध्य की दूरी है एक दशमलव छः एक छः मीटर, अर्थात इसको ऐसे भी लिख सकते हैं एक हज़ार छः सौ सोलह मिलीमीटर। ठीक है, इस प्रकार से हम लिख सकते हैं कि इसके मध्य की जो दूरी है वो इतनी है। इसके पश्चात देखते हैं बच्चों, महानगरीय क्षेत्रों में मेट्रो रेल संचालन का प्रमुख लाभ क्या है। हम जानते हैं बच्चों कि महानगरीय क्षेत्रों में मेट्रो रेल का क्या कार्य या क्या लाभ है। मेट्रो रेल संचालन से महानगरीय क्षेत्रों की सड़कों पर वाहनों का दबाव व यातायात अवरुद्धता की समस्या कम होती है, साथ ही वायु प्रदूषण नियंत्रण करने में महत्वपूर्ण योगदान रहता है। बच्चों, यह भारत में प्रमुख रूप से नया परिवहन है मेट्रो रेल। ठीक है, और ये महानगरीय क्षेत्रों में, बड़े-बड़े महानगरों में दो प्रकार से वाहनों का दबाव, ट्रैफिक जो जाम रहता है और ट्रैफिक का ज़्यादा होना और यातायात का रुकना, इस ये समस्या। दूसरा कैसा वायु प्रदूषण को भी नियंत्रित करने का काम करता है और सार्वजनिक परिवहन प्रणाली को सुदृढ़ बनाने का काम भी यह करता है, जिससे कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर महानगरों के अंदर आसानी से पहुंच सके। ठीक है बच्चों, इसके पश्चात अगला प्रश्न है, कडल क्या है? केरल राज्य के पश्चिम जल प्रबंधन को कडल कहा जाता है। बच्चों, केरल राज्य में जो पश्चिम जल है, ठीक है, उसको प्रबंधन को क्या कहते हैं? कडल कहते हैं। अंतः स्थलीय जल मार्गों में कडल का अपना एक विशिष्ट महत्व है। यह सस्ता जल परिवहन उपलब्ध कराने के साथ साथ भारी संख्या में पर्यटकों को भी आकर्षित करता है। बच्चों, पश्चिम जल जो तट पर तट पर जहाँ कटा फटा तट है उसमें यहाँ इन क्षेत्रों में विशेष रूप से केरल में बच्चों, तो यहाँ पर यदि मैं बात करूँ इस प्रकार का यदि हमारा यदि तट है तो यहाँ इस कटे फटे तट में यहाँ इन क्षेत्रों में जल भरा रहता है और इन जलों के द्वारा परिवहन किया जाता है, जल परिवहन इस, ठीक है। और इस जल परिवहन कैसा होता है हम जानते हैं, सस्ता जल परिवहन होता है। तो केरल में इस पश्चिम जल प्रबंधन को क्या कहते हैं? कडल कहते हैं। छोटा प्रश्न हो सकता है, हमें याद करना है। ठीक है बच्चों, अगला है, व्यक्तिक संचार में किन्हीं दो साधनों के नाम बताइए। व्यक्तिक संचार, संचार दूसरा था सार्वजनिक संचार। संचार के दो प्रकार मैंने बताए थे। और व्यक्तिक संचार क्या, क्या होता है? एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति तक अपने संदेश, अपनी बातों को पहुंचाना, ठीक है। और सार्वजनिक में क्या होता है? व्यक्ति जनसाधारण को या आमतौर पर बात करूं तो सभी लोगों को खुले रूप में अपनी बातें पहुंचाते हैं। तो व्यक्तिक में दूरभाष और इंटरनेट, यदि मैं मोबाइल की या फ़ोन की बात करूं तो कैसे होंगे? व्यक्तिक होंगे। और इंटरनेट पर मेल करना, ठीक है, ये इस प्रकार से ये भी व्यक्तिक संचार का साधन होगा बच्चों, ठीक है। इस प्रकार से अगला प्रश्न है, भारत में रेडियो का प्रसारण सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो भारत में रेडियो का प्रसारण सन 1923 में रेडियो क्लब ऑफ बॉम्बे द्वारा प्रारंभ किया गया था, ये हम सब जानते हैं बच्चों, ठीक है। इसके पश्चात अगला प्रश्न, इनसेट क्या है? इनसेट क्या है? दो प्रकार के उपग्रह मैंने बताए थे, एक तो इनसेट और एक आईआरएस। तो इनसेट के बारे में देखते हैं। इनसेट एक बहुउद्देशीय उपग्रह प्रणाली है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी। यह दूरसंचार, मौसम विज्ञान संबंधी अवलोकनों एवं विभिन्न आंकड़ों एवं कार्यक्रमों के लिए उपयोगी है, ठीक है बच्चों। इस प्रकार से हमने देखा इनसेट क्या है। अगला प्रश्न है, नेशनल रिमोट सेंसिंग एजेंसी का मुख्य कार्य क्या है? तो नेशनल रिमोट सेंसिंग एजेंसी आंकड़ों का अधिग्रहण एवं प्रक्रमण की सुविधा उपलब्ध कराती है, ठीक है बच्चों, जो आईआरएस उपग्रह छोड़ते हैं। तो नेशनल रिमोट सेंसिंग एजेंसी बनाई गई है, हैदराबाद में स्थित है बच्चों। और इसका काम क्या है? जो सेंसिंग के द्वारा, जो सेंसर के द्वारा जो आंकड़े हमें प्राप्त हो रहे हैं, उन आंकड़ों पर, उन आंकड़ों को अधिग्रहण करना है और उस पर कार्य करना है। किस प्रकार से हम उस पर कार्य कर सकते हैं, ये काम कौन करता है? ये एजेंसी करती है बच्चों। इसके पश्चात बच्चों अगला प्रश्न आता है, बड़ा प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न। इस पहले प्रश्न में देखते हैं बच्चों, भारत के आर्थिक विकास में सड़कों की भूमिका को संक्षेप में बताइए। भारत के आर्थिक विकास में सड़कों की भूमिका किस प्रकार से है उसके बारे में हमें बताना है। आइए बच्चों देखते हैं किस प्रकार से इसका आंसर लिखेंगे। भारत के आर्थिक विकास में सड़कों की भूमिका निम्नलिखित क्षेत्रों में उल्लेखनीय है। कौन कौन से क्षेत्रों में है, आइए देखते हैं। पहला है बच्चों, सड़कों के विकास ने गहन व विस्तृत कृषि को संभव बनाया है। साथ ही कृषि उपजों की गंतव्य स्थलों तक सुलभ पहुंचने भारत के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। तो बच्चों सड़कों के विकास के द्वारा कृषि क्षेत्र में किस प्रकार से सकारात्मक परिणाम आए वो हमें देखने को मिल रहे हैं। गहन और विस्तृत जो कृषि है वो यहाँ सड़कों की विकास के कारण ही संभव हो सके हैं बच्चों, ठीक है। साथ ही जो कृषि उपज मिलती है, जो उपज हमें प्राप्त होती है, उस उपज को मंडियों तक या उपयोग स्थल तक पहुंचाने के लिए सड़कों का विकास होना आवश्यक हो गया है बच्चों, ठीक है। इसी प्रकार से भारत ने, भारत के अंदर सड़कों का विकास हुआ है। इसके पश्चात दूसरा पॉइंट देखते हैं बच्चों, सड़कों के विकास से देश में औद्योगिक विकास को पर्याप्त प्रोत्साहन मिला है। न केवल कृषि सेक्टर, कृषि क्षेत्र ही विकास की इस अवस्था में सड़कों का फायदा उठा पाया है, बल्कि बच्चों औद्योगिक विकास भी ज़्यादा अच्छे से हो पाया है, क्योंकि उद्योगों में काम आने वाला कच्चा माल और उससे बनने वाला तैयार जो माल है, दोनों की ही, दोनों के ही लिए बच्चों क्या होगा, सड़कों का विकास महत्वपूर्ण साधन होगा। इसके पश्चात देखते हैं, सड़कों के विकास ने संपूर्ण देश में विभिन्न वस्तुओं के मूल्यों में मिलने वाले अंतर को भी कम कर दिया गया है। समय व धन की बचत को बढ़ावा मिला है, समय और धन की बचत मिली है। प्राकृतिक संसाधनों के विदोहन को बल मिला है। सड़कों के विकास ने श्रम को गतिशील बनाकर बेरोजगारी की समस्या को भी कम कर दिया गया है। इस प्रकार से भारत में सड़कों का जो विकास है वो किस प्रकार से लाभकारक हुआ, किस प्रकार से प्रभावशाली हुआ, यह हमने इस प्रश्न में देखा। अगला प्रश्न है बच्चों, भारत में राष्ट्रीय महामार्गों के उपयोगों की व्याख्या कीजिए। भारत में राष्ट्रीय महामार्गों की क्या उपयोग है? ये महामार्ग दूर स्थित स्थानों को जोड़ने में सहायक है, जिन पर अबाधित यातायात संचालित हो सकता है। दूसरा है, इन महामार्गों के द्वारा प्रमुख नगरों, राज्यों की राजधानियों, बंदरगाहों तथा रेलवे जंक्शनों को जोड़ा जाता है। तीसरा है, महामार्ग सामरिक क्षेत्रों में सामग्री पहुंचाने में सर्वाधिक सहायक है। ठीक है, तो एक स्थान से दूसरे स्थान पर लगातार रूप से परिवहन करने के लिए प्रमुख नगरों, राज्यों की राजधानियां, ठीक है बच्चों, बंदरगाह, रेलवे जंक्शन आदि को जोड़ने का काम करते हैं, ठीक है, राष्ट्रीय महामार्ग। और तीसरा है सामरिक क्षेत्रों में, ठीक है, सीमा संबंधित जो क्षेत्र है जहाँ पर बॉर्डर है वहाँ पर रसद सामग्री और दूसरे प्रकार के व्यक्तियों को पहुंचाने का काम भी कौन करता है, राष्ट्रीय महामार्ग करते हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, राष्ट्रीय महामार्ग एवं राज्य महामार्ग में अंतर स्पष्ट कीजिए। राष्ट्रीय महामार्ग ये राष्ट्र की प्रमुख सड़कें होती है, राज्य महामार्ग ये राज्य की प्रमुख सड़कें होती है। ये राष्ट्र की प्रमुख होती है और ये राज्य की प्रमुख सड़कें होती है।
दूसरा है, इसका निर्माण केंद्र सरकार द्वारा किया जाता है और इसका निर्माण और रखरखाव किसके द्वारा करते हैं? राज्य सरकार के द्वारा किया जाता है। तीसरा है, यह महामार्ग राज्यों की राजधानियों, प्रमुख नगरों, महत्वपूर्ण पत्तनों एवं रेलवे जंक्शनों को आपस में जोड़ता है और ये महामार्ग राज्य की राजधानी से जिला मुख्यालय एवं अन्य महत्वपूर्ण शहरों को आपस में जोड़ते हैं। तो ये राष्ट्र स्तर पर राष्ट्रीय महामार्ग और राज्य स्तर पर राज्य महामार्ग। ठीक है बच्चों, तो इनमें अंतर स्पष्ट हुआ। एक दो नंबर का प्रश्न बन सकता है। इस प्रकार के प्रश्नों को हमें देखना है और अंतर बिल्कुल स्पष्ट करते हुए लिखना है। इसके बाद है चौथा, इन महामार्गों की राजधानियों, प्रमुख नगरों, महत्वपूर्ण पत्तनों एवं रेलवे जंक्शनों को आपस में जोड़ते हैं। इन महामार्गों की लंबाई देश की कुल सड़कों की लंबाई का चार प्रतिशत है। ये महामार्ग आर्थिक व सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है। ये महामार्ग प्रशासनिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न, सीमा सड़क संगठन के दायित्वों का विवरण दीजिए। सीमा सड़क बीआरओ जिसे हम कहते हैं, उस बीआरओ का क्या दायित्व है उसके बारे में हमें बताना है। तो मई 1960 में भारत सरकार द्वारा सीमा सड़क संगठन का गठन उत्तरी तथा उत्तर पूर्वी सीमा से सटे सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण क्षेत्रों में सड़क निर्माण करने के उद्देश्य से किया गया था। मैंने बताया था बच्चों, चीन सीमा पर, विशेष रूप से चीन सीमा पर जो पर्वतीय क्षेत्र है, ठीक है, चाहे नॉर्थ ईस्ट के हो चाहे हमारे पश्चिम के क्षेत्र हो, जैसे कि जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल, उत्तराखंड, वो वाले क्षेत्र हो, तो पूर्वोत्तर और ये पश्चिम वाले जो क्षेत्र है दोनों में ही चीन सीमा से सटे हुए, विशेष रूप से चीन सीमा पे, तो यहाँ बीआरओ का स्थापना की गई थी। सामरिक दृष्टि से संवेदनशील क्षेत्रों में सड़कें निर्मित करने व अनुरक्षित करने के साथ साथ इस पर संगठन पर अति ऊंचाई वाले क्षेत्रों से बर्फ हटाने का उत्तरदायित्व भी है। केवल सड़क निर्माण और रखरखाव का कार्य ही नहीं है बच्चों, बर्फ जो वहां पर जम जाती है, ठीक है, उसको हटाने का काम भी बीआरओ ही करता है। इसके अलावा इस संगठन को स्थापित करने के पीछे देश की रक्षा तैयारियों को मजबूती प्रदान करना भी प्रमुख कारण है। बच्चों, चीन के साथ में हमारे संबंध को देखते हुए वहां पर दूर दराज तक जैसे सीमावर्ती क्षेत्रों में न केवल फौज को, आर्मी को पहुंचाने, उनकी रसद सामग्री को पहुंचाने, बल्कि वहां उपस्थित जो व्यक्ति है, जो नागरिक है, उनको भी सुविधा पहुंचाने के लिए भी, दूर दराज के लोगों को भी सुविधा पहुंचाने के लिए भी बीआरओ यह कार्य करता है। तो केवल सड़क का पर ही नहीं, बल्कि दूसरे वहां पर बर्फ हटाने जैसे कार्य भी वो करता है। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से हमने आज दसवें चैप्टर के अभ्यास प्रश्न किए। अगली क्लास में हम ग्यारहवां चैप्टर स्टार्ट करेंगे। धन्यवाद बच्चों।